नमस्कार आप सभी को मेरा नाम है कुशागर सिंग और सुवागत है आप सभी का मेरे एक नए वीडियो में तो पिछले ही वीडियो में मैंने आपको लोको पाइलेट की सेलरी के बारे में बताया था और साथी साथ उनके प्रमोशन सेक्सेप्टर कैसे होते हैं आप आज की वीडियो में मैं पताने वाले था उनकी वर्किंग तो आज मैं आपको वही बताऊंगा और साथी साथ पिछले वीडियो में अखेत्र काम के बारे में बताने वाला हूँ मतलब कि यहां पर सहायता करनी है एक तरह से कि वही जब भी ओ लोग गारी चलाएंगे तो उनको यहां पर थोड़ा सा assistance मिलता रहे assistant logopilot का जिससे कि अकेले उनके उनके उपर इतना ज्यादा बोज ना आ जाए गारी चलाने का और यहां पर एक और logopilot हमेशा उनकी मदद करता रहे कोई भी काम के लिए अब देखिए सबसे पहले तो यहां पर आप यहां पर यह समझे कि आपका आपको ट्रेनिंग के लिए भेजा जाएगा जो भी वहां का ZRTI है अब ZRTI क्या है वही तो इसका मतलब होता है Zonal Railway Training Institute अब भही पहले इसको ZTC भी कहा जाता था मतलब की Zonal Training Center लेकिन अब इसका नाम जो है अगर आपको सिर्फ Electric Locomotive का कोर्स कराया जाएगा तो फिर यहां पर थोड़ा कम टाइम लगता है लेकिन अगर आपकी डिविजन में डीजल इंजन भी चलते हैं तो आपको वहां पर डीजल इंजन की भी ट्रेनिंग दी जाएगी तो अब इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव और ट्रेफिक की भी ट्रेनिंग दी जाएगी अब ट्रेफिक का मतलब क्या हो गया है तो देखिए भारती एरेल में गाडियों के संचालन के लिए बीच में जो भी व्योस्ता रहती है मतलब की जैसे साइन बोर्ड हो गए है तो इस तरह कि जितनी भी चीजे है तो वह आपको तरह को ट्रेफिक में पढ़ाया जाएगा तो चैसे बीच में अब आपको अब नार पर बढल पिक होता है मतलब कि जोंकि अंपको 2009 षैलरी मिलेगी उसके बाद जैसे आपकी वापिस से पोस्टिंग होगी नॉर्मली आपकी सेलरी फिर वहां पर बढ़ेगी जीसा कि मैंने आपको पिछले वीडियों बताया था उस हिसाब से अब यहाँ पर ट्रेनिंग के बाद में जो भी डिविजन आपको दिया गया है उस डिविजन में कहीं पर भी आपकी यहं पोस्टिंग हो सकती है अब हर डिविजन में कई सारे डिपो होते हैं डिपो का मतलब यह हो गया है कि एक ही जगे पर यहाँ डिवीजन में काम नहीं चलता है अब जैसे कि मैं आपको एक्जामपल के जरिये समझाओं तो देखिए नागपुर डिवीजन में सबसे पहला डिपो तो नागपुर में है कि मतलब यहाँ पर कई सारे लोको पाइलिट्स हैं इसके बाद फिर नाथपुर के अलवा आमला में, बर्धा में, बलारशा में, गुगउस में, इसके अलवा माजडी में तो ऐसे कई सारे यहाँ पर डिपो हैं, जहां पर कि यहाँ स्टाफ रहता है और जैसा यहाँ पर working decide होगी तो उसी हिसाप से उनको वहाँ पर गाडियां चलाना पड़ता है मतलब कि आप यह समझ गए हैं कि हर division में भी कई सारे depot होते हैं और उनमें से अब जहाँ पर भी वेकेंसी खाली होगी तो वहाँ पर आपको यहाँ पोस्टिंग दी जाएगी सबसे पहले अब यह जित्ते भी यहाँ पर depot होते हैं इनको crew changing point भी कहा जाता है अब भाई जो trains होती है तो उनमें लगातार लोको पाइलेट एक जगे से दूसरे जगे नहीं जाता है मतलब कि जैसे मान लीजे कोई गाड़ी चैनने इसे नहीं दिल ली जा रही है तो कोई भी लोको पाइलेट इतना दूर नहीं जाते हैं शिफ्ट केस आप से इनकी duty रहा करती है तो वैसे ही यहाँ पर थोड़े थोड़े दूरी पर लोको पाइलेट चेंज होते रहते हैं तो वही यहाँ पर डिपो का काम है और यह जितने भी crew changing points है मतलब की डिपो वहाँ पर सर्विस होगी तो इस तरह की यहाँ पर नॉर्मल चीजे रहती है इसके बाद फिर जैसी posting आपको मिल जाएगी तो उसके बाद आपको railway एक SIM देगी उसको हम CUG SIM भी कहते हैं अब इसी SIM से आपका पूरा का-पूरा काम होगा railway से जितने भी आपको call आएंगे duty के लिए इसी SIM पर आएंगे इसमें आपका बात करना और internet दोनों एकदम free रहेगा मतलब की calling और internet दोनों हमेशा के लिए free रहेगा इसमें railway ही पूरा पैसा भरेगी आपको कुछ भी नहीं करना है और उसके बाद जैसे ही आपको SIM मिल जाएगी फिर यहां पर आपको section learning दी जाएगी अब section learning का मतलब यह हो गया है कि जो भी आपको section में काम करना पड़ेगा तो उसमें आपको किसी भी गारी पर किसी दूसरे लोको पाइलेट के साथ में जाना पड़ेगा और पूरी की पूरी वहां पर training लेनी पड़ेगी कि भाई यह section में कैसे यहां पर signals पड़ते हैं कौन कौन से stations आते हैं कहां कहां पर permanent restriction है speed का कहां कहां पर caution order है level crossing कहां है तो यह सारी की सारी चीज़ें आपको एक बार बताई जाएगी फिर जैसे कि यहां पर उतार चड़ा हो गए तो इस तरह की सारी चीज़ें आपको यहां पर बताई जाएगी और लगभग आपको यह साफ याद भी करना पड़ेगा एक टाइम पर वैसे तो जैसे ही आप duty जाएंगे तो अपने आप याद होई जाता है लेकिन पहले पहले भी जरा साफ को ध्यान यहां पर देना पड़ेगा उसके बाद जैसी आपकी section learning खतम होती है फिर यहां पर सबसे पहले ALP को माल गाड़ी में duty लगाई जाएगी मतलब कि सबसे पहले जो भी good strain होती है हमारी उसमें ही आपको duty दी जाएगी जिसमें कि लोको पाइलेट आपके साथ कोई भी रह सकते हैं यहां पर कोई fix नहीं है किसी भी लोको पाइलेट के साथ में आपको काम करना पड़ सकता है कभी भी आपको duty लगाई जाएगी और यहां पर जितना भी crew कंट्रोल करते हैं तो वो lobby से होता है अब lobby का मतलब यहां पर यही हो गया है कि वही हो सारी की सारी गाडियों में crew को assign करते हैं कि वही कौन से लोको पाइलेट किस गाड़ी में जाएंगे तो यह यहां पर lobby है तो यही से आपको सबसे पहले call आएगा कोई भी गाड़ी के 2 गंटे पहले मतलब कि जिसमें भी आपको duty जाना है उसके departure time से यहां पर आपको 2 गंटे पहले call आएगा कि भाई आपको यहां station पर पहुषना है और गाड़ी के departure के लगबग आदे गंटे पहले ही आपको lobby में report करना पड़ेगा जैसी आप जाके lobby में report करेंगे उसके बाद फिर वहाँ पर crew management system या फिर CMS की कई सारी machines लगी होती है तो वहाँ पर आपको जाके sign on करना पड़ेगा अब sign on का मतलब क्या है sign on का मतलब यहां पर यह है कि आपने duty के लिए यहां पर sign कर दिया या फिर आप duty के लिए उपलफद हो गए है तो इसका मतलब हो गया है यहां पर sign on अब यहां पर सबसे mainly तो आपको अपनी ID वगरे डालनी पड़ेगी जो भी आपको railway प्रोवाइट करेगी उसके बाद फिर यहां पर आपका BA test होता है तो BA test का मतलब यहां पर होता है breath analyzer अब इसमें यह देखा जाता है कि आपकी breathe में कहीं दारू की smell तो नहीं आ रही है या फिर कहीं भी आपने alcohol consumption तो नहीं किया है पिछले 24 गंटे में अगर यहां पर जरा से भी smell रह जाती है alcohol की तो फिर वहां पर BA test आपका positive आ जाएगा और उसके बाद यहां पर आप काम नहीं कर सकते हैं तुरंद की तुरंद CMS machine यहां पर दिल्ली तक के जानकारी भेज़ दिया करती है कि भाई यहां पर BA test positive आया है किसी एक जन का तो वैसे में आप यहां पर काम नहीं कर सकते हैं यह चीज सबसे आदा जरूरी है कि आपने बिल्कुल भी alcohol नहीं लेना है duty के पहले वरना आप duty नहीं कर पाएंगे और साथ ही साथ आप पाए जाते हैं BA test positive तो फिर आपको punishment अलग दी जाएगी अब उसके बाद जैसे ही आपका BA test हो जाएगा उसमें आप जैसी negative निकल जाएगे तो फिर आपका यहां पर sign on हो जाएगा पड़ेगा और उस तरह की जो भी विवस्ता है तो यह सब आपको आदे घंटे में करना है और जैसी यहां पर गाड़ी आने वाली होगी तो लॉबी में आपको बता दिया जाएगा कि आप उस point तक पहुँचे जहां पर गाड़ी आ रही है और उसके engine के तरफ चले पहले तो engine को बहुत अच्छे से चेक करना पड़ेगा मतलब की टॉर्ट से एक बार अच्छे से चेक करना पड़ेगा कि engine कोई भी गड़बडी तो आखिर नहीं है क्योंकि कुछ भी होगा तो आपकी responsibility में आएगा इसलिए सबसे पहले यहां पर चेक करना पड़ता है कि engine अब बराबर है और उसके बाद ही फिर आपको यहां पर गारी पर चलना है फिर उसमें मान लीजा अगर आपको कोई कमी मिलती है तो आपको अपने लोको पाइलेट को बताना है और यहां से फिर आपका crew चेंज होगा जो पहले क्रू था वो हट जाएगा फिर आप लोग य पर जब भी रुकना होगा तब भी लोको पाइलेट को बार बार दोहराते रहना कि गाड़ी को रुकना है फिर बाजू से कोई भी गाड़ी अगर जा रही होगी तो उनसे सिग्नल एक्सचेंज करना ट्रेन को स्टार्ट करने के पहले यहां पर गार्ड से बात करना कि बीच में आपको देखते रहना है और साथी साथ जहां पर भी गाड़िया यहां बीच में खड़ी होगी आपके ड्यूटी के दौरान में तो वहां पर आपको इंजन से नीचे उतर गए पूरे इंजन को एक बार अच्छे से चेक करना है कि उसमें कोई प्रॉबलम तो नह और बात हो सकती है अगर बाजू से कोई भी गाड़ी निकलती है अगर रेट फ्लैक दिखाते तो आपको यहां पर तुरंदी गाड़ी को अपनी रोकना भी है या फिर स्टेशन में अगर आपको रेट फ्लैक दिखाएगा तब भी आपको रूखना है उसके बाद जैसी न कि मेरे को पहले है और जैसे कि मैंने आपको पहले पताया था कि साइन आन करते हैं आप SYमेस मशीन में अवैसे ही यहां कि सी एमेस मशीन में वको साइन ऑफ करना पड़ेगा मणलब कि अब यहां पर अपकी ड्यूटि खटम हो गई है यह चीज आपको वहां पर डालनी पड़ कर सकते हैं खाने के लिए यहां पर पूरी की पूरी विवस्था रहेगी साथी साथ सोने के लिए यहां पर बेड सोंगे एसी वगरे लगाये जाते हैं और नहाने के लिए यहां पर गीजर वगरे अच्छे से लगाये जाते हैं तो यहां पर काफी सारी आपको सुविधा हैं सील.аз तो सब्सक्राइबां से पर आपको दूसरी डाइरेक्शन की गाड़ी लग जाएगी और जैसा मैँ बार आपको प्रोसेस बताया था कि आपको दो घंटे पहले जाना है uh और और जो जो भी प्रोसेस लाएगा वो जब आपको यहाँiat पर करण पर अपर आप जैसी अपने headquarter पहुच जाते हैं, मतलब कि जहां पर भी आपकी पोस्टिंग है वहां पहुच जाते हैं, तो वहां पर आपको minimum 16 hours का rest दिया जाता है, मतलब यहां पर आपने देखा आपको 6 गंटे का rest मिल रहा था, अब headquarter पहुचने पर आपको 16 गंटे का rest दिया जाए महीने में, आप 4 जादा rest दिया सकते हैं, जिसमें कि आपको 30 hours का rest दिया जाता है, अब जैसे नॉर्मली यहां पर आप 16 गंटे के बाद में available रहते हैं, तो वो rest मिलने के बाद आप यहां पर सीधा 30 गंटे के बाद available रहेंगे, तो जैसे कि दूसरे लोगों महीने में 4 संड का rest दिया जाता है, तो वैसे यहां पर भी आपको normally 30 गंटे का rest दे सकते हैं, लेकिन यहां पर कभी भी अगर emergency situation रहती है, जैसे कि कोई भी natural calamity का आना, या फिर कोई staff का नहीं मिलना, या कोई accident हो जाना, इस बीच पर भी आपको यहां duty के लिए बुलाया जा सकता है, अब य लोको पाइलेट्स का कैसा रहता है, लेकिन अब आप यह भी चीज समझे कि लोको पाइलेट्स का काम इतना ज्यादा आसान नहीं है, यह नौकरी में आपको risk बहुत ज्यादा रहता है, जब भी train को चलाते हैं, तो भाई साब वहां पर risk तो बहुत ज्यादा रहे गई, मतलब की duty जो है, वो लगातार ऐसे ऐसे जगे पर लगती है कि तीन दिनों तो आप अपने headquarter में वापिस पहुच ही नहीं पाते हैं, तो यह भी एक बहुत बड़ी समस्या है, फिर यहां पर 24x7 सारे के सारे मौसम में आपको duty जाना पड़ सकता है, चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, कुछ भी हो, जहां पर आपको duty जाना पड़ेगा, और साथी साथ, अगर curfew अगरे भी लग जाता है, तो उसके बाद भी यहां पर railway passes issue करती है आपके duty के लिए, जब lockdown का time था, उस time पर भी यहां लोको पाइलेट्स को अलग से duty के लिए बुलाया जाता था, अब आपको यहां पर एक चीज़ और ध्यान रखने की ज़रूरत है, कि जितने भी लोको पाइलेट्स होते हैं, तो इनकी एक stretch में duty दगबाग 8-9 घंटे की रहती है, लेकिन ज़रूरत पढ़ने पर railway कई बार इस चीज़ को 11-12 घंटे भी बढ़ा देती है, मतलब कि यहां आपको हो सकता है कि खाना खाने भी ना मिले, अब यहां पर जैसे मैं नागपुर में रहता हूँ, तो नागपुर से यह आपको एक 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 जामपल बताता हूँ, अब यह एक जामपल है विदर्व एक्सप्रस का, अब यह गाली जो है, इसका नंबर है 12106, यह चलती ह है, तो नागपुर से 5 बजे चलके यह रात के 11 बजे यहां पर बुसावल में पहुशती है, तो अब आप यहां पर समझ सकते हैं कि शाम को आपको ड्यूटी में जाना पड़ेगा, और रात के 11 बजे तक आपको यहां पर गारी चलाना पड़ेगा, तो अब आप यहां पर समझ सकते हैं कि रात का खाना आप कब खाएंगे, अब यहाँ पर आपको शाम कोई खाना खाना पढ़ेंगा, या फिर दोगेर में काना खाना खाएंगे, तो उसके बाद फिर आपको सीधर रात के गारा बज़े को मिलेगा. क्योंकि ट्रेन के चलाते समय आप बीच में खाना तो खाना नहीं सकते हैं तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि इस तरह की गारियां कितनी जादा प्रॉब्लमेटिक हो जाती है आप लोगों के लिए और ऐसी है कोई एक गारी नहीं है यह तो मैं आपको एक्जांपल के तौर पर बताई इस तरह की कई सारी गारियां हैं जिसका समय इतना जादा खतरनाक है कि हो सकता है आपका दो टाइम का खाना भी स्केप हो जाए तो यहाँ पर कुछ इस तरह से वरकिंग रहती है लोको पाइलेट्स की जो कि आप समझ गए होंगे कि कितना जादा खतरनाक रहता है काम भी यह बहुत जादा प्रॉब्लमेटिक है हर किसी के बस की बात नहीं है यहाँ पर ट्रेन को चलाना भाई रातो रात यहाँ पर कई ले सकते हैं मतलब कि यहाँ पर सबसे पहले आपको डिमांड लगानी पड़ेगी कि आपको कहीं के लिए भी ट्रांसफर चाहिए उस जोन और उस डिविजन का आपको नाम देना पड़ेगा कि कहां पर आपको चाहिए ट्रांसफर और अगर वहाँ पर वेकेंसी रहती है को आपका उतने ही रहेगा वह यहाँ पर कम नहीं होगा तो यह यहाँ पर ऑट लिए ट्रांसफर की बात हो गई कि उसकी बाद मैं आप आप आपको युजव ट्रांसफर बारे मीं बटा देता हूं अब ट्रांसफर आप कभी й ले सकते हैं और कोई भी पोस्टपर ले सकते ह जो भी दूसरे डिवीजन का आदमी को रहेगा, तो उसमें आप mutually तयार हो जाएंगे, वो जो आदमी है वो आपके डिवीजन में आ जाएगा, और आप उनके डिवीजन में चले जाएंगे, तो यहाँ पर किसी भी डिवीजन को यहाँ कोई भी नौकरी का नुकसान नहीं होत और वहीं neutral transfer आप कभी भी ले सकते हैं जब आपका मन करें और कोई भी पोस्ट पर भी आप ले सकते हैं, तो I hope यहाँ पर आप समझ गए होंगे लोको पाइलेट के काम के बारे में, कि यहाँ पर कैसे काम चलता है, मैंने आपको ALP के भी काम समझा दिया और लोको पाइलेट झाल